Hello guys, welcome to Royal Intech. तो गाइस आज की वीडियो में हम लोग देखेंगे कि हम लोग हमारे घर का carpet area कैसे इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं। carpet area और बिल्टअप एरिया में फ़र्क होता है। तो जो carpet area होता है वो एक्चुअल एरिया होता है जो हम लोग को मिलता है, मतलब उस एरिया पे आप पूरा कारपेट बिछा सकते हो। इस एरिया में वॉल्स का एरिया इंक्लूड नहीं होता है, ठीक है। और अगर एरिया में वॉल का एरिया इंक्लूड होगा तो उसको बिल्टअप एरिया बोलेंगे। लेकिन हम लोग को carpet area जानना ज़रूरी इसलिए होता है ताकि हम उस घर की असली वैल्यू पता कर सकें। तो गाइस चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए मैंने ये एक प्लान बना के रखा हूँ, ये मेरे ही घर का प्लान है। मैं ये एक्सप्लेन कर देता हूँ शॉर्ट में। यहाँ से एंट्री है तो फिर यहाँ पर लिविंग रूम आता है, ठीक है। लिविंग रूम एल शेप्ड का है तो इसीलिए ये ऐसा बनाया हूँ। ये डब्लू मतलब विंडो, ठीक है। यहाँ पे आएंगे तो ये किचन है और ये जो स्पेस देख रहे हैं आप ये डोर है, ठीक है। और फिर यहाँ पे आएंगे तो ये बाथरूम का डोर है और यहाँ पे बेडरूम का डोर है। फिर बेडरूम के अंदर से यहाँ पे डब्ल्यू सी का डोर है, ठीक है। अभी मैं आपको वीडियो में भी बता देता हूँ कि घर असली में कैसा दिख रहा है ताकि आपको अंडरस्टैंडिंग अच्छे से हो जाए। तो गाइस जैसा कि आप देख सकते हो ये मैंने साइड में प्लान बताया हूँ और ये जो है हमारा घर है, ठीक है। ये एल शेप्ड लिविंग रूम है और राइट हैंड साइड में किचन है। और फिर थोड़ा आगे जाएंगे तो राइट हैंड साइड में ये बाथरूम का डोर है और सामने बेडरूम का डोर है और फिर उसके अंदर से डब्ल्यूसी का डोर है। तो दोस्तों अभी carpet area मालूम करने के लिए हमको सारे कंपोनेंट्स जो रूम के कंपोनेंट्स हैं सबकी लेंथ और विड्थ पता होनी चाहिए। लेंथ मतलब लंबाई और विड्थ मतलब चौड़ाई। ये देखिए इसकी विड्थ मैंने 4.27 मीटर लिखा हूँ। ये कहाँ से कहाँ तक लेना है, ये वॉल के अंदर के फेस से ये वॉल के अंदर के फेस तक। वॉल की थिकनेस इसमें इंक्लूड नहीं होना चाहिए। अब ये एल शेप्ड का है तो इसीलिए मैंने इसको दो रेक्टेंगल में डिवाइड कर दिया, ये वन ये टू, ठीक है। उसी तरह किचन का भी कर देना है, बाथरूम का भी कर देना है और डब्ल्यूसी का भी कर देना है और बेडरूम का भी कर देना है, ठीक है। सबका लेंथ और विड्थ आपको मालूम होना चाहिए। फिर इन सब का एरिया निकाल के हम लोग कर देंगे ऐड। तो गाइस चलिए अभी एक एक करके पूरा एरिया कैलकुलेट करते हैं। ये लिविंग रूम का एरिया कैसे कैलकुलेट करेंगे, 4.27 मल्टीप्लाई बाय 2.7, ठीक है। और प्लस करेंगे ये वाला रेक्टेंगल 3.3 मल्टीप्लाई बाय 2.1, आप यहाँ पे देख सकते हो। तो इसका ये आंसर आया। उसी तरह किचन के लिए भी करना है, उसी तरह बाथरूम और डब्ल्यूसी के लिए भी करना है, ठीक है। अभी आपको ये कंफ्यूज नहीं होना है, ये जो मैंने बनाया हूँ ये वॉल नहीं है, ये इंटरनल पार्टीशन है एक्रिलिक का, ठीक है। तो मतलब ये भी एरिया में इंक्लूड हो जाएगा, ठीक है। और फिर बेडरूम, बेडरूम का क्या है 2.81 मल्टीप्लाई बाय लेंथ, इसकी लेंथ यहाँ पे हम लोग ने लिखे हुए हैं 4.27 मीटर। अब ये सारे एरियाज़ को आपको ऐड कर देना है तो आपको आपका carpet area मिल जाएगा। तो दोस्तों ये सारे एरियाज़ को ऐड करने के बाद आपको आपका carpet area मिल जाएगा जो कि है 36.847 स्क्वायर मीटर। अब यूजुअली हम लोग हमारा carpet area स्क्वायर फुट में कैलकुलेट करते हैं, तो स्क्वायर मीटर को स्क्वायर फुट में करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, जो भी वैल्यू आएगी उसको 10.76 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो आपका आंसर आ गया 396.47 स्क्वायर फीट। मतलब ये जो रूम है इसका जो carpet area है वो अप्रॉक्सीमेटली थ्री नाइन, अप्रॉक्सीमेटली नहीं एक्यूरेटली बोल सकते हो आप, 396.47 स्क्वायर फीट। अभी इसमें कुछ कुछ एरिया मिसिंग है, जैसे कि जो डोर का सिल है इसका भी एरिया ऐड होगा, इसका भी एरिया ऐड होगा, इसका भी एरिया ऐड होगा और इसका भी एरिया ऐड होगा। इससे मतलब ज़्यादा तो फ़र्क नहीं पड़ता है, एक दो स्क्वायर फुट का ही फ़र्क पड़ता है, लेकिन और ज़्यादा एक्यूरेटली चाहिए तो आप इसको भी कैलकुलेट कर सकते हो।
तो दोस्तों इस तरह आप आपके घर का carpet area निकाल सकते हो, जिससे आपको आपके घर की सही वैल्यू मिल सके। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you so much for watching.